कुलविंदर जी शामिल है। कुलविंदर जी गुड मॉर्निंग, बताइए
हाँ जी, good morning sir. Sir Jio finance service तीन सौ तैंतीस पे लिया सर, दस क्वान्टिटी है
जी।
जी। और छः छः महीने तक होल्ड कर सकते, हाँ छः महीने तक कर सकते हैं, कोई बात
और आपका नजरिया क्या है? आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हैं? छह महीने का नजरिया है।
जी।
ठीक है। गौरंग जी आपके पास आना चाहूंगा। जियो फाइनेंशियल्स पे इनका होल्डिंग है, तीन सौ तैंतीस के भाव से है। एट प्रेजेंट स्टॉक एक्चुअली वहां पर ही ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। इस साल देखें तो अप्रैल महीने से ऊपर से कुछ सोलह सत्रह परसेंट नीचे गिर चुका है, लेकिन फिर भी इनके लिए अभी ब्रेक इवन ही चल रहा है क्योंकि वहां पर ही ट्रेड कर रहा है। फंडामेंटली स्टॉक कैसा नजर आ रहा है अगले छह से आठ महीने के लिए?
बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, प्रणाम और शुभ प्रभात हमारे तरफ से। तो बुनियादी तर्क के आधार पर लंबी अवधि के लिए जियो फाइनेंशियल्स पर खरीदारी की राय है। मैं कुलविंदर जी से एक नम्र विनती करूंगा कि अगर इनके पास समय की पाबंदी नहीं है तो ये जो छह छह महीने की समय सीमा है उसको थोड़ा बढ़ा दे। और ये इसलिए भी अनिवार्य होगा क्योंकि जैसे जैसे ये कंपनी को अनुमति मिलते जाएगी अपना कामकाज को जमीनी स्तर पर शुरू करने के लिए, वैसे वैसे योगदान भी बैलेंस शीट पर आता जाएगा। चार सौ चौदह के आसपास के लक्ष्यांक हमने लंबी अवधि के लिए निर्धारित किए हैं जियो फाइनेंशियल सर्विसेज पर। तो पहले तो अनिवार्य रहेगा कि ये बने रहें और अपनी समय सीमा बढ़ा दे, और तीन सौ के आसपास अगर किसी कारणवश इस शेयर में या फिर बाजार में मुनाफा वसूली आती है तो उस स्तर के आसपास मेरे ख्याल से किसी ने निवेश बढ़ाना है, यानी कि और शेयर निवेश करना है तो वो भी कर सकते हैं, और अगर किसी को नया निवेश करना है जियो फाइनेंशियल्स में तो वो भी कर सकते हैं।
चलिए, तो जियो फाइनेंशियल पर ये सलाह गौरांग की तरफ से आती हुई और।